मैंने तीस दिन काम किया, सैलरी ली, टैक्स दिया। मैंने मोबाइल ख़रीदा, टैक्स दिया। मैंने रिचार्ज किया, टैक्स दिया। मैंने बिजली ली, टैक्स दिया। मैंने घर लिया, टैक्स दिया। मैंने टीवी, फ्रिज, इलेक्ट्रॉनिक की सामानें ली, टैक्स दिया। कार ली, टैक्स दिया। पेट्रोल लिया, टैक्स दिया। रोड पे चला, टैक्स दिया। लाइसेंस बनवाया, टैक्स दिया। कपड़ा खरीदा, टैक्स दिया। जूता खरीदा, टैक्स दिया। किताबें ली, टैक्स दिया। टॉयलेट में गया, टैक्स दिया। दवाई मैंने खरीदा, टैक्स दिया। गैस मैंने भरवाया, टैक्स दिया। रेस्टोरेंट में मैंने खाना खाया, टैक्स दिया। पार्किंग में गाड़ी लगाया, टैक्स दिया। पानी मैंने खरीदा, टैक्स दिया। कहीं पे फीस के नाम पे तो कहीं बिल के नाम पे तो कहीं ब्याज के नाम पे मैंने टैक्स दिया, तो कहीं जुर्माने के नाम पर मैंने टैक्स दिया, तो कहीं रिश्वत के नाम पे मैंने टैक्स दिया। ये सब ड्रामे के बाद अगर गलती से भी हमारे सेविंग अकाउंट में कुछ बच जाता है तो उस पर भी सरकार ने टैक्स दी, सरकार को मैंने टैक्स दिया। सारा पैसा गया कहाँ? सवाल उठता है, सारा पैसा गया कहाँ? करप्शन में, इलेक्शन में, अमीरों के सब्सिडी में, माल्या ने नीरव मोदी को भगाने जैसे भगोड़ों में, अमीरों के फर्जी दिवालिया होने में, स्विस बैंकों में, नेताओं के बंगले और कारों में, रहा सहा विधायक और सांसद के खरीदने में और हमें झंडू बाम बनाने में। अब किसको बोलूं कौन चोर है? आखिर कब तक हम अपनी ज़िंदगी यूं ही घिसी पिटे ज़िंदगी जीते रहेंगे? ये सवाल हम आपके ऊपर छोड़ रहे हैं, ये जनता हमें जवाब देगी। Thanks you, धन्यवाद।